नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं कॉपर की। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर पाँच मिनट का टाइम फ्रेम के साथ ही एक कॉपर का चार्ट है और इसमें जिस तरीके का ट्रेंड रहा है उसको लेकर बात करेंगे और हम बात करेंगे कि आगे का ट्रेंड हमें कैसा लग रहा है चार्ट्स के अकॉर्डिंग, मतलब इसके टेक्निकल लेवल्स हम निकालने की कोशिश करेंगे और आगे हमें कौन सी Trading Strategy को लेके कॉपर में काम करना चाहिए, किन लेवल्स को ध्यान में रखते हुए। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, कॉपर में हमने यहाँ से एक शुरुआत करी, एक गैप अप ओपनिंग हुई और उसके बाद से एक रेंज में कॉपर का ट्रेड बना रहा पूरे दिन, ठीक है, ऊपर नीचे मतलब साइड वे बस आगे की तरह मार्केट बढ़ता रहा। जैसे ही इवनिंग सेशन स्टार्ट हुआ, Gold Silver में बिल्कुल उसी टाइम हमने देखा कि एकदम से एक बहुत ज़बरदस्त एक अपसाइड आई थी और वहाँ से ही मार्केट नीचे की तरफ क्रैश होना शुरू हो गया था। कॉपर में एकदम से अपसाइड आई और ये अपसाइड कंटिन्यू होनी शुरू हो गई। यहाँ पर थोड़ी सी और करेक्शन आई थी, पर यहाँ पर भी मार्केट नीचे नहीं गया, ऊपर की तरफ बढ़ना शुरू हो गया। यहाँ बढ़ता रहा बढ़ता रहा और इसने बहुत ही एक अच्छे लेवल तक 527.20 पर लास्ट ट्रेडिंग प्राइस करके अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी। बिल्कुल धीरे धीरे एक अपसाइड मूव था जो बिल्कुल एंड तक कंटिन्यू रहा, कहीं पर भी कोई करेक्शन नहीं। सिर्फ अगर हम इस एक करेक्शन को छोड़ दें तो कहीं पर भी हमें करेक्शन देखने को नहीं मिली। हम सिर्फ प्लस करके होल्ड करके छोड़ सकते थे। देखिए, इसमें एक ब्रेकआउट आया था 519 के ऊपर, वहाँ पर जैसे ही इसने 519 ब्रेक करा, मार्केट ने थोड़ा सा अपने आप को इन लेवल्स पे सस्टेन तो किया। ये देखिए 519 यहाँ यहाँ कहीं ब्रेक हुआ, मार्केट ने कोशिश तो करी थोड़ा सा ऊपर नीचे जाने की, यहाँ पर सस्टेन किया। देखिए होता क्या है, जब भी कोई ब्रेकआउट लेवल आता है वो या तो सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल उसे ब्रेक करने की कोशिश करता है, तो ऐसे ज़्यादा चांसेस ये होते हैं कि वहाँ पर वो थोड़ा सा रुकेगा, ठहरेगा और उसके बाद एकदम से वो ऊपर की तरफ शूटअप कर जाएगा या नीचे की तरफ एकदम एक डाउनफॉल आ जाएगा। किसी भी तरीके का मूवमेंट हम देखते हैं। तो 519 पे जैसे इसमें ये एक लेवल आया, इसने ऊपर की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। नेक्स्ट लेवल था इसका 523.65, ठीक है, पाँच सौ तेईस रुपये पैंसठ पैसे। इसे भी जब इसने ब्रेक करा इस लेवल को, एकदम से एक और तेज़ी इसमें बननी शुरू हो गई जो कंटिन्यू रही बिल्कुल एंड तक। और कॉपर में एक नए के बाद एक नया हाई लगता रहा और जिसमें इसने अपने पूरे जो वीक का जो एक डाउन साइड थी सारी की सारी वो ख़त्म कर दी और बहुत ही ऊपर जाकर बहुत ही अच्छे लेवल पे इसने अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी। इस तरीके का चार्ट हमने कल कॉपर में देखा। देखिए, पिछले कुछ एक दो दिन सेशन पहले इसमें एक लेवल था 517 का, जो मैंने आपके साथ शेयर किया था कि अगर 517 नीचे की साइड में ब्रेक होता है तो चांसेस नीचे की तरफ के बन जाएँगे। मार्केट नीचे गया, इंट्राडे के लिए काफ़ी अच्छा था, पर वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा टाइम के लिए सस्टेन नहीं किया। इंट्राडे में एग्जिट कर गए, पर फिर कोई फ्रेश पोजीशन लेने जैसा कोई लेवल हमें समझ नहीं आया और इसमें वहाँ से धीरे धीरे एक सपोर्ट मिला और ऊपर की साइड कॉपर का चार्ट जाने लग गया। देखिए यहाँ पर मैं और थोड़े से बड़े टाइम फ्रेम पे मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके के हमने इसमें चांसेस देखे थे। देखिए 517 यहाँ ब्रेक किया था इस लेवल पे, उसके बाद 516 तक का लेवल गया। यहाँ से धीरे धीरे एक सपोर्ट मिलने की कोशिश ज़रूर हो रही थी, पर सडनली एक क्रैश आया और 512 या 13 के बीच में इसने अपने आप एक लोएस्ट लेवल लगाया और मार्केट यहाँ पर आकर क्लोज हो गया। ठीक है, पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड इसलिए नहीं करवाया था, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डाउन साइड नज़र नहीं आई थी। कल ओपन हुआ मार्केट, एक अपसाइड, यहाँ पर ना तो सेलिंग का समझ में आ रहा था ना बाइंग का। उसके बाद इसने 519 का लेवल यहाँ पर ब्रेक किया, थोड़ी सी स्ट्रेंथ बनी, फिर इसने इस लेवल को ब्रेक किया 523.65। इसके बाद तो इसने पीछे मुड़ के कुछ देखा ही नहीं और 527 को भी ब्रेक कर दिया और बहुत ही एक ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिली। इस तरीके का चार्ट हमारा ये बनता रहा। एक घंटे की तरफ हम चलते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ एक लो लगा, ये लो लगा, ये लो लगा, ठीक है, इस तरीके की एक ये ट्रेंड लाइन क्रिएट हुई। पर इसमें भी जैसे ही इसे ये सपोर्ट मिला, मार्केट ने ऊपर की तरफ जाना शुरू कर दिया। यहाँ पर देखिए इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट इसलिए नहीं किया गया डाउन साइड को क्योंकि वीकली चार्ट्स पे कॉपर ने जिस तरीके के इंडिकेशन देने शुरू किए हैं। देखिए मैं आपको समझाता हूँ, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, कोई चार्ट है ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, जब वो यहाँ पर अगर ठहरेगा तो कोई डाउन साइड अगर आती है एकदम से ही ऊपर की साइड जाना शुरू कर सकता है। यहाँ पर एक ठहराव इसे मिल रहा है, जिस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ वीकली चार्ट्स पे, वहाँ पर इसे एक रुकावट सी मिल रही है, तो उससे अगर ये फिर से ब्रेक कर देगा तो चांस ये बन जाएंगे कि बहुत तेज़ी से या तो ये यहाँ से बहुत स्पीड से गिरना शुरू कर, कर, कर जाता, पर ऐसा हुआ नहीं, इसने एक अपसाइड मूव ले ली। आ, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, सेम केस CrudeOil में है। CrudeOil बहुत टाइम से अपने इसी लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है, पर CrudeOil में एक फॉल आया, वो फॉल आया है CrudeOil में, जब बाइंग आनी शुरू होगी उसका हम तब देखेंगे, पर उससे पहले करेक्शन कितनी आ जाती है वो ना आपको पता है ना हमें पता है। अभी उसमें करेक्शन चल रही है, पर उसमें भी जो एक फॉर्मेशन है चार्ट की वो इसी तरीके की बन रही है, बिल्कुल जो हम कॉपर में देख रहे हैं।
कॉपर में इसने बहुत एक तेज़ बाउंस बैक करा ऊपर की साइड में। क्रूड ऑयल में ऐसे चांस बनेंगे, पर कब बनेंगे, कितने दिन बाद बनेंगे, वो कहना अभी थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। यहाँ पर इसने 527 का एक करंट प्राइस पे आकर अपनी क्लोजिंग कर दी। आइए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये एक इसका सपोर्ट जोन था, बहुत ही strong support zone 500 psychological and technical, ठीक है। यहाँ पर जब जब ये आया, यहाँ से इसे एक अपसाइड मिल गई है और इसके बाद इसने इस रन को कंटिन्यू रखा था, 534 को ब्रेक किया था, वहाँ से थोड़ी सी एक करेक्शन आनी शुरू हुई थी इस तरीके की। नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में स्विच कर गए, यहाँ पर एक बाइंग आई, फिर एक सेलिंग, और अभी हमने ये कल देखा कि कल ये बाइंग आनी शुरू हो रही है, ठीक है। अब कौन से लेवल्स हैं जिनका हमें ध्यान रखना है, उसको लेकर हम बात करेंगे। आइए उससे पहले एक बार डेली चार्ट्स पे और नज़र डाल लेते हैं। यहाँ हम देखेंगे ये बाइंग जो है कंटिन्यू है, यहाँ थोड़ा कंसोलिडेशन, यहाँ अपसाइड, यहाँ थोड़ा कंसोलिडेशन, और फर्दर अपसाइड मूव के लिए ये रेडी है। दोस्तों ध्यान रखना इस चीज़ को, कॉपर में अगर ये तेज़ी कंटिन्यू होती है आपकी बारी में, बहुत ही ऊपर तक जाने के इसके चांसेस नज़र आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा दूर नहीं है इसका ब्रेकआउट लेवल जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। देखिए सबसे पहली चीज़ जो ये कंटिन्यूटी चल रही है इसमें कॉपर में, इसमें एक प्राइस लेवल है फाइव वन एट, ये अगर डाउन साइड में ब्रेक होगा तो ही एक करेक्शन फेज़ हम फिर से देख सकते हैं। मतलब एक जो ये रन आ रहा है ऊपर की साइड में, इसे स्टॉप तब लगेगा जब ये लेवल नीचे की साइड में ब्रेक होगा 518 यहाँ पर, ठीक है। अगर ये नीचे की साइड में ब्रेक नहीं होता तो यहाँ पर एक कंसोलिडेशन किसी भी तरीके का रह सकता है, इस तरीके से कुछ भी एक चार्ट्स में मूवमेंट बनी रह सकती है जब तक ये इसके ऊपर है। और ऊपर की साइड में 530 बहुत ही करीब है ये उस लेवल के जिसके ऊपर इसमें एक तेज़ी उस तरीके की आनी शुरू हो जाएगी कि आ, मतलब पीछे मुड़ के फिर देखना ही नहीं है। ये देख दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको एक तरीका मैं बताना चाहता हूँ। देखिए दस रुपये के आसपास का आपका स्टॉप लॉस रह सकता है 530 के ऊपर अगर आप बाइंग करते हैं। पहली चीज़ के ट्रेड बहुत ज़्यादा सेफ रहेगा। 530 के ऊपर बाइंग करेंगे, 30 ब्रेक करते ही हम बाइंग करेंगे। 30 के ऊपर ब्रेक करते ही नहीं, थोड़ा सा उसे सस्टेन करने की ज़रूरत है वहाँ पर। सिर्फ ब्रेक करना काफ़ी नहीं है, पर चांसेस ऐसे लग नहीं रहे कि उसे अगर ब्रेक कर देगा तो फिर कोई हमें डाउन साइड देखने को मिलेगी। पर फिर भी to be on the safer side हम उसे थोड़ा सस्टेन करने का मौका देंगे।
और उसके बाद अगर वो तेज़ी आती है ऊपर में तो आ, उसमें हम बने रहेंगे और हमारा स्टॉप लॉस अभी फॉर द टाइम बीइंग हम एक स्टॉप लॉस मान के चलेंगे पाँच सौ बीस रुपये पे। मतलब ये मैं एग्जैक्ट लेवल नहीं बता रहा अभी, ये एक रैंडम लेवल है, मतलब दस रुपये के आसपास का ही वो स्टॉप लॉस हो सकता है, क्योंकि अभी ये 518 का है तो और थोड़ा सा ये ऊपर में जाएगा मार्केट तो 518 की जगह 520 हो सकता है, हो सकता है 500 522 बन जाए, हो सकता है 518 ही रहे, तो वो तब हम देखेंगे क्या लेवल है। पर 530 के ऊपर अगर मार्केट रुकता है तो चांसेस ऊपर की साइड के बन जाएंगे और छः सौ रुपये तक के भी लेवल हमें चार्ट्स पे देखने को मिल सकते हैं, अगर इस तरीके की तेज़ी जैसा एक एक्सपेक्टेशन है चार्ट्स में, इस तरीके की तेज़ी अगर कंटिन्यू रहती है तो, तो हमें उस चीज़ के लिए अपने आप को रेडी रखना। देखिए दस पॉइंट का आपका लॉस रह सकता है मैक्सिमम, जिसे अगर मैं वैल्यू की टर्म्स में बताऊं तो पच्चीस हज़ार रुपये तक का आपका स्टॉप लॉस रहेगा और आप सेफ साइड रहेंगे, प्रॉफिट आपका कहीं ना कहीं निकलना शुरू हो जाएगा। देखिए, और अगर आप मल्टीपल क्वांटिटी में ट्रेड करते हैं तो आप पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं थोड़ी थोड़ी ऊपर। थो आपने यहाँ पर हंड्रेड परसेंट क्वांटिटी अपनी खरीदी है, फिफ्टी परसेंट से आप थोड़ा सा ऊपर चार रुपये पाँच रुपये ऊपर भी अगर आप निकल जाते हैं तो आपका पहली चीज़ स्टॉप लॉस लेवल रिवाइज हो ट्रेल होके ऊपर आ जाएगा। दूसरा कि आप अपनी आधी क्वांटिटीज में प्रॉफिट बुक कर चुके होंगे तो कहीं ना कहीं आप ब्रेक इवन पॉइंट पे आ जाएंगे बहुत ही जल्दी। तो इस स्ट्रेटजी को लेकर आप कंटिन्यू रह सकते हैं मार्केट में। देखिए सबकी अपनी स्ट्रेटजी होती है, बहुत मैं इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा वो तरीका निकालने की कोशिश करता हूँ जो हमारे लिए बेस्ट हो सकता है। मार्केट में कॉम्प्लेक्सिटी बहुत है, आ, हम क्या खरीदें, कहने को सिर्फ एक डाइस को अगर आप फेंकते हैं नीचे तो उसमें तीन चीज़ें हम समझ सकते हैं, बाय सेल होल्ड, ठीक है। उन्हीं में से हमें ये सोचना होता है कि हमारे लिए बेस्ट क्या है अभी, वही हम नहीं सोच पाते और उसी पर हमारा ये डिपेंड करता है कि हमारा एक करोड़ का पोर्टफोलियो ज़ीरो होगा या ज़ीरो से वो एक करोड़ का होगा। ये सिर्फ इन्हीं तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है और इन्हीं तीन चीज़ों का टाइमिंग क्या हो वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आपकी स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी मार्केट में ट्रेड करने के लिए। आप पचास रुपये पर ख़रीद के साठ पे बेच रहे हैं, ये अच्छा है। आप साठ पे ख़रीद के पचास पे बेच रहे हैं, ये गलत है। ये बहुत जनरल थ्योरी है जो एक बच्चा भी जानता है और एक बूढ़ा भी जानता है। पर पचास के बाद साठ आएगा या और ज़्यादा नीचे चला जाएगा, इसके लिए हम तैयारी करते हैं। पचास के बाद अगर वो अड़तालीस आ जाता है या चालीस चला जाता है तो हमें क्या करना है, फोर्टी एट पे निकल जाना है या नहीं निकलना है, या होल्ड करना है या एवरेज करना है। वो साठ पे जाता है तो हमें क्या करना है, तब हमें होल्ड रखना है, निकलना है या अपनी पोजीशन को और ज़्यादा बढ़ाना है। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपके ट्रेडिंग पैटर्न में बदलनी है आपको। ठीक है दोस्तों 530 का मैंने आपको एक लेवल बताया ऊपर की साइड में। ये अगर ब्रेक होता है तो चांसेस ये होंगे कि कॉपर जो है वो शूट अप कर जाएगी ऊपर बहुत तेज़ी से। ठीक है, दूसरी चीज़ नीचे में मैंने आपको बताया 518 का लेवल। ये दो लेवल ही अभी हम ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा मुझे नहीं लग रहा कि कुछ ज़रूरत है हमें अभी कुछ ध्यान रखने की। इंट्राडे में फ्रेश पोजीशन कोई इनके बीच में आप फ्रेश पोजीशन कोई ना लें। मार्केट में कॉपर में तेज़ी आने का ये चांस, ये रीज़न भी हो सकता है कि रुपी अप्रिशिएट कर रहा है। रुपी जब तक अप्रिशिएट करता रहेगा, मतलब डॉलर वीक हो रहा है। रुपी अप्रिशिएट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि डॉलर वीक हो रहा है, और डॉलर जब तक वीक होता रहेगा कॉपर में, सिल्वर में एक स्ट्रेंथ बननी शुरू होती रहेगी। गोल्ड में सिर्फ MCX पे ज़्यादा हमें एक मंदी देखेंगे उस चीज़ की। आ, उसका रीज़न एक तो कन्वर्जन वैल्यू और दूसरा गोल्ड अपनी इतनी स्ट्रेंथ बना नहीं पाता जब जब डॉलर वीक होता है। तो ये कुछ फंडामेंटल रीज़न जो मुझे समझ में आते हैं, फंडामेंटल भी और कन्वर्जन रेट की वजह से भी ये रीज़न है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ लेवल्स हैं जो मैंने आपको बताया। थोड़ा Trading Strategy पे मैंने आपको बताया किस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं। <coughs> और इसके बीच में अगर आपको मुझसे कुछ पूछना हो तो आप मुझसे Market Report ज़ीरो एट इस पर आप Telegram पे मुझसे मैसेज करके पूछ सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये था मेरा कॉपर पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।